आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ Download Now इस Question में देखे क्या बुलाए कि 4X belongs to 0, Pi by 2 identify whether 2SinX plus TanX और 3X which is greater ठीक है हमें पता करना है कि 2SinX plus TanX बढ़ा है या फिर 3X बढ़ा है ठीक है फिर ये पता करने के बाद हमें क्या करना है Limit X tends to 0 3X upon 2SinX plus X इसका Greatest Integer Function इसकी Limit Calculate करनी है ठीक है तो देखे सबसे पहले हमें क्या करना है हमें देखे compare करना है 2SinX plus TanX और 3X इस वाले function को ठीक है हमें बताने की कौन सब Greater होगा तो देखे हम क्या करेंगे देखे इस question को solve करने का अलग process होगा हम क्या करेंगे हम एक f of x मान लेंगे जो की होगा 2SinX plus TanX minus 3X अब देखे ये f of x मान लेंगे से क्या हो गया कि देखे अगर हमें ये क्या प्रूफ करना है अभी हमें प्रूफ करना था कि इन में से कौन सब Greater होगा ठीक है तो देखे है मैं बोल सकता हूँ कि f 3X Greater होगा 2SinX plus TanX से तो मतलब मेरा f of x क्या हो जाएगा f of x equals to negative in 0,3 pi by 2 0, pi by 2 ये इंटर्वल दिया है ठीक है तो इसमें हमारा f of x negative हो जाएगा और अगर y से वर्सा होता है यानि 2SinX plus TanX Greater than 3X होगा तो मेरा f of x जो है equals to positive in 0, pi by 2 होगा ठीक है तो अब देखे पॉजिटिव होने के इसके देखे सबसे पहले हम क्या कर लेते इसके लिए f of 0 अगर calculate करें तो f of 0 क्या होगा देखे ये होगा 2 into sin 0 क्या है 0 plus Tan 0 क्या है 0 और minus 3 into 0 तो देखे ए f of 0 क्या आगया मेरा 0 तो देखे अगर मैं graphically आपको explain करना जाऊँ तो देखे अगर समझ लिजे ये देखे ये हम इदर एगर x-axis बनाए और ये मेरी y-axis है ठीक है तो देखे अगर हमें f of x plot करना है तो देखे ये कहां कहां से interval होगा एक तो 0 और πाई बाई 2 तो देखे f of x के लिए 0 पे तो 0 value आई अब देखे अगर ये function f of x की value देखे इस तरह से आती है positive आती है तो मैं क्या बोलूँगा कि f of x अगर positive आ रहा है तो देखे क्या हो जाएगा मेरा condition ये वाली चीज़ satisfy होगा यह निए 2 sin x plus tan x greater than 0 ये चीज़ आ जाएगा और अगर f of x negative आता है तो देखे यहां में लिख दूँगा कि 2 sin x plus tan x greater than 3 x के लिए ये possible होगा और अगर f of x negative आता है तो यहां से क्या imply होगा कि 3 x is greater than 2 sin x plus tan x ठीक है तो simple addition का logic जो है ये हम देखेंगे कि ये function बड़ा है उसमें से छोटा function minus करेंगे तो obviously positive मिलेगा और अगर ये function छोटा है उसमें से बड़ा function minus करेंगे तो negative मिलेगा तो इस तरह से कुछ graph आएगा ठीक है अब देखें दो तीन तरीके हैं इस तरह के हमें देखने के लिए कि graph का nature क्या है सबसे पहला देखें एक तरीका होगा कि हम f dash x calculate करें f dash x calculate करने से क्या हो जाएगा देखें अगर हम derivative function का निकालेंगे तो देखें मैं बुलोगा कि f dash x greater than 0 इसका मतलब क्या होता है कि f x is increasing ठीक अब अगर f x increasing होगा तो यानि f of x की value जो है 0 से pi by 2 के बीच में कहीं भी f of 0 से ज्यादा होगी क्योंकि देखें increasing function का यह definition होता है तो यह देखें यह हमारा यह वाला condition satisfy हो जाएगा तब और अगर f dash x less than 0 हो गया तो यह क्या बताता है कि f of x जो है is decreasing तो देखें decreasing होगा तो यानि 0 से pi by 2 में कोई भी value जो है f of 0 से छोटी होगी तो देखें हम क्या बोलेंगे फिर यह वाली condition आएगी तो देखें सबसे पहले हम क्या करेंगे f dash x निकाल लेते हैं तो f dash x यह क्या हो जाएगा देखें function क्या है मेरा 2 sin x plus tan x minus 3 x तो 2 sin x का differentiation हो जाएगा 2 cos x और tan x का differentiation अगर हम करें तो वह हो जाएगा 6 square x से आ जाएगा 6 square x और plus sorry minus 3 आ जाएगा 3 x का differentiation 3 तो minus 3 आ गया यह चीज़ आ गए मुझे ठीक है तो देखिए मैं अभी मुझे प्रूव यह देखना होगा कि इसका nature क्या है तो ठीक है तो देखें यहां पर देखें cos x जो है 0 से पाई बाई टू है 0 से पाई बाई टू के बीच में cos x जो है positive होता है अमेशा similarly sec x भी जो है अमेशा positive होगा sex square x तो देखें हम यहां क्या concept लगाएंगे am greater than gm का कैसे लगाएंगे देखें इसके लिए लगाएंगे हम cos x देखें मैं इसको लिख सकता हूँ कि cos x plus cos x plus 6 square x divided by 3 is greater than equal to cos x multiplied by cos x into 6 square x to the power 1 by 3 यह देखें amgm greater than gm वाला greater than equal to gm वाला concept कब लगता है जब हमाएंगे पास सब positive quantities होती है ठीक है तो देखें इस interval में cos x भी positive है 6 square x भी positive है तो हमने इस तरह से am greater than gm लगा दिया तो देखें cos x into cos x cos square x हो जाएगा cos square x into 6 square x क्या हो जाएगा 1 ठीक है 1 to the power 1 by 3 1 हो जाएगा तो यहां से हम लिख सकते कि cos x plus यानि 2 cos x plus 6 square x यह हमेशा 3 से greater होगा देखे 3 multiply हो जाएगा इदर अगर तो देखे 3 से greater होगा तो यानि मेरा f dash x यह क्या आगया positive ठीक है क्योंकि देखे greater than equal to 3 दिया गया तो minimum value 3 होगी और इससे 0 से pi by 2 में इसकी value हमेशा उससे equal होगी और फिर जादा होगी तो देखें मैं क्या बोल सकता हूं कि मेरा graph किस nature का आएगा इस वाले nature का आएगा और f dash यानि क्या आगया मुझे इस वाले nature का आगया तो क्या हैगा f x जो है positive होगा इन 0,3 by 2 तो देखें 2 sin x plus tan x 3 x से बढ़ा होगा यही प्रूफ करना था हमें तो देखें हमारा first part तो हो जाएगा कि 2 sin x 2 sin x plus इसको चैसे लिख देता हूं मैं इदर first part का answer हो जाएगा कि 2 sin x plus tan x is greater than 3 x ठीक है अब second चीज़ क्या पुछी है second चीज़ पुछी है कि limit x tends to 0 3 x upon 2 sin x plus tan x इसका greatest integer function ठीक है अब देखें यहां हम पिछला जो result आया हमें कि 2 sin x plus tan x is greater than यह आ गया मुझे greater than 3 x ठीक है 0, pi by 2 में greater than 3 x होगा तो मैं लिख सकता हूं कि 3 x upon 2 sin x plus tan x ठीक है अगर दोनों साइड हम यह कर दें तो देखें यह क्या होगा less than 1 होगा हमेशा ठीक है तो देखें किसी भी quantity का किसी भी कोई भी quantity अगर less than 1 है तो उसका greatest integer function क्या आ जाएगा मुझे अगर जो है greatest integer function उसका 0 आएगा तो देखें मैं यहां से क्या बोल सकता हूं कि limit x tends to 0 यह जो है function इसकी पूरी limit के आएगी 0 आएगी क्योंकि देखें इसकी जो है value क्या है less than 1 है और less than 1 किसी भी quantity में अगर हम greatest integer function लगाते हैं तो वो हमेशा 0 आती क्योंकि any quantity between 0 and 1 इसकी जो है हमेशा value greatest integer function की 0 आएगी ठीक है तो देखें यह second part इस तरह से first part का ही result यूज करके जो कि हमाया result आया था यह वाला कि 2 sin x plus tan x is greater than equal to 3x हमेशा तो देखें यह वाला result यूज करके हम इस limit में देखें इपल greatest integer function में लगाएंगे कि अगर देखें 0 से 1 के बीच में value होती है अगर L belongs to 0,1 तो greatest integer function of L equals to 0 यह वाला logic लगाएंगे तो देखें सेकेंड पार्ट का अंसर क्या होगा कि इस limit का अंसर क्या होगा equals to 0 classics to 12 से लेके need IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 million से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप या whatsapp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार्सो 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 पर